हालो बच्चो आज हम कख्षा 2 की करलव की किताब का पार्ट 2 पढ़ेंगे जैसा की बच्चो इस पार्ट का नामी पास पडोस है हमारे आस पास जो भी कुछ कारें जो भी कुछ वस्तू है उसको हम पास पडोस कहेंगे जैसे इस पिक्चर में एक और दूद निकाल रही है कुछ लोग नियूस पेपर पड़ रहे है माली फूल बेच रहा है लड़की फूल खरीद रही है और बहुत सारे कारे हो रहे हैं इसी तरह से आपके पास परोस में जो भी कारे होते हैं उनके बारे में हम चर्चा करेंगे बच्चो इस लेसन में कुछ कोशन्स हैं तुमारा घर गाउं में है या शेहर में जैसे आपका घर शेहर में है तो आप शेहर में लिख देंगे तुमारे गाउं शेहर का क्या नाम है आपके शेहर का नाम मुरदबाद है तो आप मुरदबाद लिख देंगे आपके पास प्रोस में कौन-कौन रेता है यह सारे कोशन्स है इनको हम कोशन्स को अलेदा लिखकर आपको दिखाएंगे और नीची जो तारा दिया हुआ है इसे आप होमवर्क में करेंगे ओके बाई इसे अच्छी से समझे